केन सरकार PLI योजना के रिव्यू में उन सेक्टर्स को इस योजना के दाइरे से बाहर कर सकती है जिन में निवेशक कम रुची दिखा रहे हैं या अभी तक PLI योजना का लाब नहीं हुआ है सरकार उन योजना के तहतु सेक्चर्स पर ज़ぜादा फोकस करना चाहते हैं जहां सबसे जादा फाइदा हो रहा है जहां से सबसे जादा रोजगार आ रहे हैं अब इकउल 14 सेक्टर्स हैं अलग-अलग जो इस सेक्टर्स कम हो जाएँगे एक लाग करों रुपए से उपर के इन्वेस्टमेंट को प्लेज किया गया है पीलाई सेक्टर के अंदर आपको याद होगा कि हमने एकनोमिक अमें प््लाई सेक्टर पर सबसे पहले एक विजितार से सिलिक्षा प्रिपोर्ट की थी और हमने बताया था कि इस पीलाई सेक्टर की स्कीम में कई सारे सेक्षेत्र हैं जिने आने वाले समय में बंद करना पड़ेगा क्योंकि उसमें निवेशकों की रूचिन नहीं दिखाई दी और धीमे दीमे चीजें उस दिशा में जाती दिखाई दे रही चुनाव की तरफ बढ़ते हुए सरकार ल एक बड़ी हार का सामना किया था जिसमें इस स्कीम को डेवली ट्यू ने बंद कर दिया था और इसके आदे से लाया गया था दोजार पच्चीस में इसको खतम होना है या इसका रिनूवल किया जाना है इसमें जो 14 सेक्टर्स खोले गये थे उनमें से कुछ खास सेक्टर्स है टेली काम में और कुछ हाई टेकलाजी सेक्टर में इनमें निवेश आया है और यही इतने सेक्टर हैं जिन सेक्टर के आधार पर प्लाई इसकीम में थोड़ी सफलता दिखी इसके अलावा आईटी हार्डवेर सबसे महतुपूर्ण है इसी के लिए सरकार ने पिछले सा आयात पर सकती की थी और प्रतिबंद लगाया था और तमाम तरीके का लाइसेंस परमिट राज जारी किया था इससे सबसे आगे रखा गया था प्लाई में क्योंकि भारत चीन से अपनी नरभरता कम करना चाहता था आईटी हार्डवेर पर बहुत अच्छा सपोर्ट इसे करने में रुची नहीं दिखाई तर से आप इकनामिक में देख सकते हैं नेक एक शेतर का विशलेशनल किया था जहां बताया था आपको लेकिन आप इस स्कीम में के स्वरूप में बदलाव होगा संसेट सेक्टर्स को हटाया जाएगा संसेट क्लास डाला जाएगा और शाय है झारiker क रला और यहे thing ass घाईचन आप नहीं बताया जार झाला जो के एचира है से लिग्यूशनल किया झाईचाब बताश होग दोगला और थामी शूव内 दोंगे स्वरूशनल कि सो गएझाशनल कि नहीं भी हैजर लागं बतावर इस्त पाईचा है से वियर डियेशनल किय